हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am a specialise in lifestyle disease, metabolic problem and lifestyle जो प्रॉब्लम्स हैं उनको मैं लास्ट 18 ईयर से ट्रीट कर रहा हूँ एज ए फिजिशियन। तो आज हम बात करेंगे कि हमारी पसलियों में जो दर्द होता है, यानी जो पसलियों के नीचे दर्द होता है, उसका क्या कारण होता है और उस दर्द को हम कैसे समझें, कैसे ट्रीट करें, और उस दर्द के कारण यदि अनट्रीटेड यदि उसको छोड़ दिया जाए, लापरवाही की जाए, तो आपको लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम हो सकते हैं, मेडिकल इमरजेंसी हो सकती है और उस दर्द का कारण आपके जान भी जा सकती है। तो पसलियों के दर्द को कभी भी नेगलेक्ट नहीं करना चाहिए। जो पसलियों में दर्द होता है और पसलियों के नीचे दर्द होता है, मेरा कहने का सीधा सा मतलब है कि जो आपका डायफ्राम है, यानी कि आपकी जो पसली है, पसली के नीचे और जो पसलियों में दर्द होता है, इस रीज़न के अंदर जो आपका दर्द होता है, इसको कभी भी आपको नेगलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि ये पसलियों का जो दर्द होता है इसके पीछे कुछ ना को कुछ कोई ना कोई क्लिनिकल रीज़न होता है, यानी कोई ना कोई शरीर में प्रॉब्लम होती है और ये एक इंडिकेशन होता है। तो पसलियों का दर्द आ, सदा सीरियस तो नहीं होता, लेकिन ये कब सीरियस होगा और ये कब सीरियस प्रॉब्लम का इंडिकेशन होगा, इसको डिफ्रेंशिएट करना बहुत मुश्किल है। तो आपकी पसलियों में यदि दर्द होता है या पसलियों के निचले वाले हिस्से में दर्द होता है, तो फिर आप ये समझ लीजिए कि आपको कोई ना कोई मेडिकल प्रॉब्लम है और आपको इमीडिएटली फिर डॉक्टर से मिलना चाहिए। पसलियों का दर्द मतलब हमारे जो रिब्स हैं, जो डायफ्राम है, इस रीजन की मैं बात कर रहा हूँ। अब हम आ, ये समझेंगे कि ये दर्द आ, क्यों होता है, इसके क्या कारण हैं। देखो, पसलियों के नीचे और पसलियों में दर्द होने के पीछे मोस्ट कॉमन जो रीज़न होते हैं वो आपके एपिगैस्ट्रिक होते हैं, यानी कि वो पेट से संबंधित होते हैं। आपको स्प्लीन, आपको पेनक्रियाज या फिर आपको किडनी या लिवर के लेवल पे यदि फंक्शनिंग में कोई ख़राबी है, कोई एबनॉर्मलिटी है, बहुत ज़्यादा आपको एसिड रिफ्लेक्स है और एसिड यदि आपका कंसंट्रेट होके एक रीजन में, एक एरिया में रुक जाता है, तो उसके कारण भी आपको पसलियों में दर्द हो सकता है, एक रीज़न। दूसरा रीज़न है इटसेल्फ आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी lungs की डिसीज़, यानी pneumonia के कारण भी हो सकता है, ब्रोंकाइटिस के कारण भी हो सकता है, लंबे समय तक यदि आपको कफ है तो भी आपको हो सकता है, और ट्यूबरक्लोसिस के कारण भी मोस्ट कॉमन ये पेन है जो आपको लेफ्ट साइड में आ, lungs का ये पेन होता है, पसलियों का ये दर्द होता है, जो कि ट्यूबरक्लोसिस के कारण होता है, क्योंकि म्यूकस के इकट्ठा होने से और एक फाइब्रोटिक कंडीशंस डेवलप करने से, यानी प्लाक बनाने से, यानी ये मान लीजिए कि गंदगी का, म्यूकस का जो जमावड़ा है वो एक कोलाइडल हार्ड फॉर्म ले लेता है और वो एक जगह स्टिक हो जाता है, जिसके कारण हमें ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी होती है, चेस्ट में पेन होता है और यदि लेफ़्ट साइड से हम सो जाएं या लेफ़्ट साइड को हम प्रेस कर दें, दबा दें, तो भी हमें दर्द महसूस होता है। तो ये मोस्ट कॉमन रीज़न होता है पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस, यानी कि फेफड़ों की जो टीबी होती है, जो फेफड़ों के टीबी का जो इन्फेक्शन होता है, उसके कारण भी आपको दर्द हो सकता है। नेक्स्ट है मस्कुलर लेवल पे, यदि आपको कोई चोट लगी है, यदि कभी आपको कोई प्लाक बन गया है, कोई एडिमा है, कोई कलेक्शन है वहाँ पे, आपके टिश्यू डैमेज हुए हैं और वो पूरी तरह से यदि चोट ठीक नहीं हुई है तो भी फिर आपको पसलियों का दर्द मोस्ट कॉमनली फ्रीक्वेंटली आ सकता है और वो आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को प्रभावित करेगा, आपकी ब्रीथिंग को प्रभावित करेगा और उससे कई बारी साथ में पसीने भी आ जाते हैं। अब फोर्थ पॉइंट है कि कार्डिक इन्वॉल्वमेंट, यानी कि जो हमारा ब्लड प्रेशर के कारण, एंजाइना के कारण, या फिर आप कार्डिक प्रॉब्लम्स जो होती हैं, कोरोनरी आर्टरी डिसीज़, या फिर आपके हार्ट में स्वेलिंग के कारण जो दर्द हमें आता है, वो भी एक रीज़न हो सकता है। वो भी इस रीज़न में आपका कार्डिक पेन भी आ सकता है। यदि आपका पेन ऊपर की तरफ स्प्रेड करता है, पेन ऑन ऑफ होता है, आपको स्वेटिंग आती है, आपको वोमिटिंग टेंडेंसी डेवलप होती है और आप डिसओरिएंटेड डिजीनेस फील करते हैं, आपको ब्लैकआउट होता है, तो फिर ये कार्डिक पेन का संकेत हो सकता है। तो उसको भी फिर हमें डील करना होगा, समझना होगा, डायग्नोसिस एक बनेगा और उसके बाद आपको ट्रीटमेंट लेना होगा। तो मोस्ट कॉमन यही रीज़न होते हैं। लेकिन आप अपने पसलियों में दर्द और पसलियों के निचले वाले रीजन में जो दर्द होता है उसको कभी भी आपको नेगलेक्ट नहीं करना है। अब इसका जो ट्रीटमेंट है वो अकॉर्डिंग डायग्नोसिस बनेगा, लेकिन ट्रीटमेंट में यही है कि यदि क्लिनिकल रीज़न आपको पता लग गया है, आपको सिम्टम्स समझ आते हैं, तो फिर अकॉर्डिंग प्रॉब्लम आपको वो ट्रीटमेंट लेना चाहिए। यदि आपको पेट के कारण है तो आप कोई एंटासिड ले लीजिए मॉर्निंग में और अपने पेट को साफ़ रखिए, constipation मत होने दीजिए, अच्छा फाइबर लीजिए और डाइजेस्टिव सिस्टम को रेगुलेट रखिए। यदि आपको खांसी है, coughing है, फीवर है, उसके साथ आपको ये पेन आ रहा है, तो फिर आप ट्यूबरक्लोसिस की जांच कराइए। एक चेस्ट एक्सरे होगा, एक ब्लड टेस्ट होगा और आपको मॉन्टेक्स टेस्ट की भी ज़रूरत पड़ सकती है, जिससे कि हम टीबी को रूल आउट करते हैं। यदि pneumonia के सिम्टम्स हैं तो वो एक्सरे से एक इंडिकेशन मिल सकता है और यदि आपको कोई कार्डिक प्रॉब्लम है तो फिर आप उसका ट्रीटमेंट शुरू कर दीजिए। तो ये एक प्रॉपर मैनेजमेंट होगा। But again I am requesting, if you have the symptoms and the pain like that, तो immediately consult with your physician and start your treatment. Thank you very much and take care yourself.